यहां पे पेपर लीक वाला कोई लड़का है आजाओ नाम क्या है तुम्हारा अंकित पूरा नाम क्या है आजाओ उपर नमस्कार कैसे हो आप कितने समय से कौन से पेपर की त्यारी किया आपने यू पीपी की त्यारी कर रहा हूँ तीन साल से इलहाबाद में हूँ और और आपका पेपर लीक हुआ तो नुकसान तो आपका हो रहा है और नुकसान इन सब यूवाँ का हो रहा है पाइदा किसका हो रहा है पाइदा सा सरकार का हो रहा है सर पचाज साथ हजार भरतिन गाई है डेट डेट सो रुपे के हिसाब से लाखो करोड़ रुपे वसूल के रख ली और परिच्छा सर होम डिश्टिंग में करके नकल का पूरा बर्मार लगा दिया सर सब ने अपने अपने जिले में अपने अपने कालेज में सेटिंग किया है और सब उसी सेटिंग में अपने जो है सर नकल करा रहे हैं और नकल कर रहे हैं आपने आपने पढ़ाई में कितना समय दिया और कितना पैसा लगाया सर मेरा आप तक पढ़ाई में मेरे पातापता से लाखो रुपे खर्चे हो गए सर मैं इलावाद में आकर 20,000 रुपे की दो बार कोचिंग कर चुका हूँ सर कही बार सर मेरिट 130 कोच्चन में 110 करके आने पर भी नकल के परोसे मेरिट इतनी आई चल जाती है सर हम लोग का जौब नहीं हो पाता है सर अब बताईए 130 में 110 कोच्चन करके आए फिर भी हम लोग का नहीं हो पा रहा है आप कौन से वर के हो हम सर, OBC जालते हैं आप OBC के हो जी सर अच्चा आप अच्छी तरह सुनो देश में अच्छी तरह सुनो देश में ओ पर कितना है देश में सर, OBC लगबग सर 70-60% है दलित वर कितना है दलित वर भी सर, 60% है लगबग 60% जी सर, नहीं OBC वर्ग 50% है दलित वर्ग 15% है आदिवासी वर्ग 8% है कितना हुआ सर, पूरा होगा, 73% सर 73% दलित आदिवासी पिछडे ठीक है अब मज़े की बात सुनो पाल जी पाल जी सच्चाईए है कि आप पिछडे वर्ग के हो और इस देश में आप जैसे युवाओं का कोई भविश्य नहीं है ये ये सच्चाई है मैं आकडे है आपको दो-तीन आकडे देना चाता हूं आपकी अबादी 73% है मगर हिंदुस्तान के सबसे बड़े कंपनियों में 200 कंपनियों में मैंने आकड़ा निकाला एक मालक OBC दलित आदिवासी नहीं है एक नहीं है हिंदुस्तान की सरकार के 90 सबसे बड़े I.S. अबसर के मैंने लिस्ट निकाली उसमें तीन लोग आपके है तीन दलित एक आदिवासी है आपकी हमादी 73% और आपकी वहाँ पे भागिदारी 5% मीडिया में आपका एक आदिवासी है नहीं है कचेरियों में कोट्स में 650 में से आपके 100 है तो आप लोग चलाते हो आप अपना और आपका यहाँ कुछ नहीं है आपको भड़काया जा रहा है आपको अंदा किया जा रहा है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आपने राम मंदिर का फंक्शन देखा देखा उसमें आपने एक ओपी सी चेहरा देखा एक आदिवासी चेहरा देखा नई उसमें एक नहीं था उसमें आमेता बच्चन थे अश्वरिय राय थी नरेंद्र मोदी थे तिहत्तर परसेंट का इंदू राष्ट्रे जिसमें तिहत्तर परसेंट की आबादी कहीं दिखती नहीं है आप लोग पता है कहां हो दिहारी मजदूरी जो करते हैं न उन लोग को की इन लिस्ट निकालो वहाँ आपके नाम बिलेंगे और ये लोग क्या चाहते हैं ये लोग चाहते हैं कि आप लोग कभी भी इस देश को control ना कर पाओ ये देश आपका है 73% का है और ये ये जो पेपर चोरी किया है ना आपका ये आपको रोकने का طरीका है ये आपको ठगने का तरीका है ये आदानी जी की कौन सी जहत है वो भीसी अदानी दलेते अदानी आदिवासी अदानी आप देखो हिंदुस्तान के किसानों की लिस्ट निकालो किसानों का ये कभी कर्जम आप नहीं करते और ये 10-15 उद्योग पतियों का इन्होंने 14 लाग करोर रुपया माफ किया है आप आप पढ़ाई के लिए बैंक लोन जाके मांगो हिंदुस्तान का OPC दले तादिवासी पढ़ाई के लिए बैंक लोन मांगे जूता मार के बाहर करतेंगे आपको और अमबानी अदानी लाग को करोर रुपय का बैंक लोन मांते मांगते हैं एक सेकंड में उनको दिया जाता है तो इसी लिए हमने बारत जोडो यात्रा में न्याई शब डाल दिया है ये आपके साथ जो हो रहा है आरो एरो एक्जाम के साथ जो हो रहा है आपके जो पेपर लीक हो रहे है ये अन्याए है आपके खिलाफ अन्याए और ये अन्याए आपके प्रधानमंत्री करवा रहे है इस बात को मत भूलिए यहाँ संगम की पवित्र धर्ती में आप पर अत्याचार किया जा रहा है उत्तर प्रदेश के युवाओं को भड़का जा रहा है हाँ फीस आपकी आपकी जिन्दगी में भाया मैं आपको बता देता हूँ आपको बढ़ती जाएंगी बढ़ती जाएंगी अच्छा प्राइवेट सुनो सुनो मैं आपको एक ची बताता हूँ शान्त हो जाओ प्राइवेट कॉलेजेज और युनिवर्सिटीज के मालकों में ओबिसी दलेत आदिवासी कितने एक नहीं है प्राइवेट हस्पतालों के मालक में आदिवासी एक भी नहीं है तो आप अपना टाइम्स कर रहे हो आपका बेवकूफ बनाया जा रहा है चोप इस गंटे आपका बेवकूफ बनाया जा रहा है जग जाओ जग जाओ कड़े हो जाओ मैं सुनना चाहता हूँ जोर से बोलो जगेंगे आप संगटेद हो गए एक साथ कड़े हो गए यह जो युवा है आप कड़े हो गए आपने साथ आपने साथ और यह पहले उन्होंने पता ही क्या किया यह चात्रसंग का जो चुनाव होते है आपकी शक्ती लेके लिए जोरी करने के लिए यह सच्चाई है मैं यही इसलिए आया हूँ आपको नियाई दिल्वाने यह जो आपके UPSC का यह पेपर लीक है इसको मैं उटनगा आपके दरने की कोई बात नहीं है मगर आप अपना हक मांगो अपना हक लो यह देश आपका है 70% का है इलाबाद इन्वर्सिटी का चुनाओ भी इसलिए बंद कराए गया सर एक भी वाई शांसलर सर वाई शांसलर कभी तेल्टो वीसीयों का नहीं सुनते है वो हमेशा बड़ी जातियों का सुनते है सर पढ़ाई टाइम से नहीं होते बिरोध करने पर डाट के निकाल दिया जाता है आप इससे सर बोला जाता है कि सर्वार्म आपका लाए सर तो मैंने आपका हतियार क्या है हतियार का नाम जानते हो जाती जनगरना जाती जनगरना यह आपका हतियार है आपको सबसे पहले पता लगाना है कि आपकी अबादी कितनी दूसरे नंबर पे आपको पता लगाना है इस देश के धन में आपकी कितनी भागिदारी आप सुबह उटो और अपने आपसे सवाल पूछो 73% के हाथ में इस देश का कितना धन है यह सवाल पूछो आप लिए सबसे बड़ा कदम और आप अपने सब दोस्तों को बताओ जाती जंगर्ना देश का एक्सरे है इससे सारा का सारा पता लग जाएगा दूद का दूद पानी हो जाएगा आप सब यह आए दिल से आपका धनेवाद करता हूँ डरो मत पीछे मत अटो आप अपना हक लेओ अथ बिए आपको यह प्यारा हो जिए एreiben भानी हो खाया करें पारेश खूचेण आप सबस्तों आपाद्धता है कि बताफ।